स्वामी की दादी बैठक और भोजन कक्ष के बीच कम हवादार अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में स्वामी नाथन की दादी अपने सारे सामान के साथ रहती थी उनका सामान था पाँच दरियां, तीन चादरें, पाँच तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर पटसन के रेशे से बना एक वरगाकार बक्सा और लकडी का एक छोटा बक्सा जिसमें तामे के सिक्के, इलाईची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे रात के भोजन के बाद स्वामी नाथन दादी के पास उनकी गोद में सिर रखे लौंग इलाईची की गंध भरे वातावरण में अपने को बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था बड़ी प्रसन्नता से भरकर वहा बोला, ओ दादी तुम नहीं जानती, राजम कितनी उची चीज है उसने दादी को राजम और मनी की पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी कह सुनाई तुम्हें पता है, उसके पास सचमुच की पुलिस की वर्दी है, स्वामी नाथन बोला सच, उसे पुलिस की वर्दी क्यों चाहिए, दादी ने पूछा उसके पिता पुलिस अधिक्षक है, वह यहां की पुलिस के सबसे बड़े अफसर है दादी काफी प्रभावित हुई उनका सच में काफी बड़ा दफ्तर होगा उन्होंने कहा फिर उन्होंने उन दिनों की कहानी सुनानी शुरू की जब सौमीनाथन के दादा, रौबदार, सब मैजिस्ट्रेट थे जनके दफ्तर में पुलिस वाले कापते हुए खड़े रहते थे उनसे डर कर खुखार से खुखार डाकू तक भाग खड़े होते थे सौमीनाथन अधीर होकर उनकी कहानी खत्म होने का इंतजार करने लगा लेकिन दादी बोलती ही गई, इधर उधर भटकती हुई और अलग-अलग समय पर घटी घटनाओं को गड़ मड़ करती हुई बस काफी है दादी, उसने रूखे स्वर में कहा मैं तुम्हें राजम के बारे में कुछ पताना चाहता हूँ जानती हो उसे गणित में कितने नंबर मिलते हैं सारे नंबर मिलते होंगे है ना दादी ने पूछा अरे नहीं, उसे सौ में से नब्बे मिलते हैं चलो अच्छा है, लेकिन तुम्हें भी मेहनत करके उसकी तरह नंबर लेने चाहिए तुम्हें पता है, तुम्हारे दादा कभी-कभी ऐसे उत्तर लिखते थे कि परिक्षकों को भी चक्छत कर देते थे किसी सवाल का जवाब देने में वे दूसरों के मुकाबले दस्वा हिस्सा वक्त लेते थे और फिर उनके जवाब इतने शानदार होते थे कि कभी-कभी उनके अध्यापक उन्हें दो सो नंबर तक दे देते थे जब उन्होंने एमे किया, तो उन्हें इतना बड़ा मेडल मिला था मैं कई सालों तक उसे गले में पहनती रही पता नहीं, मैंने कब उसे उतारा हाँ, जब तुम्हारी बुआ पैदा हुई नहीं, तुम्हारी बुआ नहीं, तुम्हारे पिता याद आया, तब बच्चा दस दिन का था अरे नहीं, मैंने पहले ठीक कहा था तुम्हारी बुआ ही पैदा हुई थी पता है, वह मेडल अब कहा है? मैंने वह तुम्हारी बुआ को दिया और उस बेफकूफ ने उसे गलवा कर चार चूड़ियां बनवा ली और वह भी इतनी मामूली सी चूड़ियां की मैं हमेशा कहती रही हूँ कि हमारे परिवार में उस चैसा महामूर्ख कोई नहीं और अब बस भी करो दादी तुम बेकार की पुरानी कहानिया सुनाती रहती हो क्या तुम राजम के बारे में नहीं सुनना चाती हाँ हाँ बोलो दादी जब राजम छोटा सा लड़का था तो उसने शेर मारा था सच बड़ा बहादुर लड़का है तुम यह बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हो तुम्हें यकीन नहीं हुआ होगा सुमी नाथन ने बड़े उच्छा से कहानी शुरू की राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे राजम उनके साथ था अचानक दो शेर उन पर जप्टे और एक ने पीछे से हमला करके पिता को गिरा दिया दूसरे ने राजम का पीछा किया राजम एक जाड़ी के पीछे छुप कया और वहीं से गोली जला कर शेर को मा डाला दादी क्या तुम सो गई उसने कहानी खत्म होने पर पूछा नहीं बेटा सुन रही हूँ अच्छा बताओ कितने शेर आये थे दो शेर राजम पर जप्टे थे दादी ने जवाब दिया सौमी नाथन दादी के खलत जवाब से चुड़ गया मैं तुमें इतनी जरूरी बाते बता रहा हूँ और तुम नींद में नजाने क्या क्या उल जलूल कलपना किये जा रही हो अब मैं तुमें कुछ नहीं बताऊंगा मैं जानता हूँ तुम ऐसा क्यों कर रही हो तुम राजम को पसंद नहीं करती नहीं नहीं वह तो बहुत प्यारा लड़का है दादी ने बड़े विश्वास से कहा उन्होंने राजम को देखा तक नहीं था सौमी नाथन खुश हो गया दूसरे ही क्षण उसके मन में एक नया संदेह पैदा हुआ दादी शायद तुमें शेर की कहानी पर विश्वास नहीं हो रहा है मैं मिठास भर कर कहा सौमी नाथन को इस से खुशी हुई लेकिन उसने चेतावनी के तौर पर जुड़ा जो भी उसे जुटा कहेगा वह उसे गोली मार देगा दादी ने इसका समर्थन किया और हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने की बात कही जिसने वचन का पालन करने के लिए सिंघासन, पतनी और बच्चे को खो दिया और अंत में उसे सब कुछ वापस मिल गया उसने कहानी आधी ही सुनाई थी कि सौमी नाथन खराटे लेने लगा दादी भी रुक रुक कर बूलने लगी फिर वह भी सो गई प्रिष्ट एक सुच्छे अभ्यास का